क्या नाम है आपका?
जी सर, धीरज कुमार पंडित।
तो धीरज कुमार पंडित जी कहाँ के रहने वाले हैं आप?
जी सर, बेगूसराय बिहार।
बेगूसराय जिला बिहार।
जी सर।
बेगूसराय में कहाँ रहते हैं?
बेगूसराय में एक सूरजपुरा गांव है।
हम्म
जी, बस वहीं का रहने वाला हूँ।
तो जब आए थे धीरज कुमार पंडित जी तो उस समय क्या क्या दिक्कत हो रही थी आपको?
उसमें सर वोमिटिंग हो रहा था, काफ़ी वीकनेस थी, है ना, भूख नहीं लग रही थी सर, यही सब प्रॉब्लम था सर।
हम्म क्रेटिनाइन भी काफी बढ़ा हुआ था उस समय,
जी सर।
कितना था उस समय?
ट्वेंटी वन था, twenty one point seven three.
और डायलिसिस भी आप करा रहे थे उस समय?
जी सर, डायलिसिस सप्ताह में दो बार।
हम्म सप्ताह में दो बार डायलिसिस करा रहे थे उस समय।
जी। जी।
अच्छा, और अभी कितनी बार डायलिसिस हो रहा है?
अभी दस दिन में एक बार।
यानी कि सप्ताह में छह बार पहले हो रहे थे, महीना में छह बार हो रहे थे, और अब जो है महीना में आप सिर्फ तीन बार करा रहे हो, है ना?
जी। तीन बार। जी सर।
महीने में पहले सात बार करा रहे थे आप।
जी सर।
और फिजिकली भी काफी दिक्कत आ रही थी आपको।
अ, हाँ, फिजिकली बहुत ज़्यादा वीकनेस रहता था सर, लेकिन अब फिजिकल थोड़ा इम्प्रूवमेंट हुआ है, भूख भी लग रही है सर।
हम्म हम्म और धीरज खुल के बताओ ताकि सब लोग आपके माध्यम से जान पाए कि किस प्रकार आप इस गंभीर बीमारी को मात दे रहे हो, ताकि आप और लोगों के लिए प्रेरणादायक बने। प्रेरणादायक स्रोत की जरूरत है यहाँ पे, तो वो आप बने, तो उसके लिए आप बताएं।
अंग्रेजी में कोई इसका ट्रीटमेंट है ही नहीं सर, बस यहाँ हमने देखा कि बहुत बहुत सारे लोग ठीक हो रहे हैं, तो इसलिए हमें भी विश्वास है कि हम भी ठीक हो जाएंगे सर।
हम्म भाई जब बेगूसराय में आपने आए थे तो उस समय बेगूसराय में क्या बताया था डॉक्टर ने आपको?
बेगूसराय में डायले बोला डायलिसिस कराओ और ट्रांसप्लांट।
हम्म हम्म अच्छा, एक बार दिखाएं पहले आपकी रिपोर्ट्स में कितना क्रेटिनाइन था, पहले कितना था क्रेटिनाइन?
पहले इक्कीस था सर, इक्कीस पॉइंट
इक्कीस पॉइंट आठ क्रेटिनाइन था इसमें, तो दिखाओ सामने, इक्कीस पॉइंट आठ क्रेटिनाइन है इसके अंदर।
आठ, इक्कीस पॉइंट आठ।
ग्यारह मई की रिपोर्ट है और डायलिसिस इस समय सप्ताह में दो बार हो रहे थे इनके, क्रेटिनाइन इक्कीस के आसपास आ रहा था। सही फरमा रहे हैं?
जी सर।
दिक्कत भी काफी ज्यादा हो रही थी उस समय।
हाँ, इम्प्रूवमेंट है सर।
अभी का दिखाएं, डायलिसिस इनका हो गया सप्ताह में दो बार के बजाय दस दिन में एक बार, और साथ साथ क्रेटिनाइन भी रिड्यूस हुआ है, ये सत्रह के आसपास आ गया है, और साथ साथ इनका डायलिसिस जो है वो भी रिड्यूस हो गया। ठीक है धीरज, खुल के बताओ एक बार कि पहले किस प्रकार से समस्या हो रही थी और अब कैसे कैसे आपको आराम मिला है।
हाँ सर, पहले भूख तो बिल्कुल ही नहीं लग रहा, ओनली एक रोटी बस खा रहे थे सर, और काफ़ी ज़्यादा कमजोरी वीकनेस लग रहा था, उल्टी हो रहा था सर, लेकिन अब ये सारा कॉम्प्लिकेशन नहीं हो रहा है।
हम्म हम्म आप बिल्कुल फिट महसूस कर रहे हो?
हाँ, थोड़ा बहुत,
दिक्कत है लेकिन बहुत अच्छा आराम मिला।
बहुत ज़्यादा। जी सर।
तो ये है धीरज कुमार जी जो कि बेगूसराय बिहार के निवासी हैं। गांव का नाम क्या बताया?
सूरजपुरा गांव।
सूरजपुरा गांव, बेगूसराय बिहार निवासी धीरज कुमार। पहले इनको दिक्कत आ रही थी काफी ज्यादा, और अब उस प्रकार दिक्कत नहीं है, क्रिएटिनाइन भी कम हुआ, डायलिसिस भी कम हुआ और फिजिकली भी स्टेबल है पहले से।